हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है Statistics. इस चैप्टर के बारे में आप प्रीवियस क्लासेज में भी पढ़ चुके हैं, यहाँ हम और आगे डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इस चैप्टर के Introduction के बारे में पढ़ लेते हैं कि हम इस चैप्टर को पढ़ते क्यों हैं। सो मान लो दो बैट्समैन हैं, batsman A and batsman B, और हमें इन दोनों ही बैट्समैन के लिए लास्ट टेन इनिंग्स का स्कोर गिवन है जो कि कुछ इस प्रकार है। तब हमें यह बताना है कि इन दोनों ही बैट्समैन में से कौन सा बैट्समैन ज्यादा बेटर है। आप प्रीवियस क्लासेज में मीन, मीडियन एंड मोड के बारे में पढ़ चुके हैं। सो हम मीन फाइंड करके ये बता सकते हैं कि कौन सा बैट्समैन ज्यादा बेटर है। तो जिसका मीन ज्यादा होगा वह बैट्समैन ज्यादा बेटर होगा। तो मीन क्या होता है? मीन होता है sum of observations upon number of observations. तो जब हम यहां से दोनों ही बैट्समैन के लिए मीन फाइंड करेंगे तो वह हमें 53 के इक्वल मिलेगा। तो आप यहां से देख सकते हो कि हमें दोनों ही बैट्समैन के लिए मीन इक्वल मिला है। तो हम मीन के बेस पर यह नहीं बता सकते कि कौन सा बैट्समैन ज्यादा बेटर है। इसके बाद आपने मीडियन के बारे में पढ़ा। तो अब हम दोनों ही बैट्समैन के जो स्कोर्स हमें गिवन है उनका मीडियन निकालने की कोशिश करते हैं। जिसका मीडियन ज्यादा होगा वही बैट्समैन ज्यादा अच्छा होगा। सो मीडियन निकालने के लिए सबसे पहले हमें गिवन डेटा को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना होगा। तो batsman A and batsman B का जो डेटा है उसे हम असेंडिंग ऑर्डर में कुछ इस तरह से अरेंज कर सकते हैं। अब सिंस यहाँ जो नंबर ऑफ टर्म्स है वो टेन है एंड टेन एक इवन नंबर है, तो जो मीडियन होगा वो फिफ्थ एंड सिक्स्थ टर्म के एवरेज के इक्वल होगा। तो ये दोनों फिफ्थ एंड सिक्स्थ टर्म है बैट्समैन ए के लिए, तो इन दोनों का एवरेज यदि हम निकालेंगे तो वह हमें 53 के इक्वल मिलेगा। इसी तरह यदि हम बैट्समैन बी के लिए देखें और उसके डेटा से मीडियन निकालने की कोशिश करें तो वहां भी नंबर ऑफ टर्म्स टेन है, दैट मीन्स उसके लिए भी जो मीडियन होगा वह फिफ्थ एंड सिक्स्थ टर्म का एवरेज होगा। एंड इसके लिए भी हम देखते हैं कि मीडियन 53 ही आ रहा है। तो हम यहां से देख सकते हैं कि batsman A and batsman B के लिए मीडियन भी सेम है। तो हम मीडियन के बेस पर भी नहीं बता सकते कि कौन सा बैट्समैन ज्यादा बेटर है। अब हम मोड निकालते हैं कि मोड किसका ज्यादा आ रहा है। जिसका मोड ज्यादा होगा वही बैट्समैन ज्यादा अच्छा होगा। तो हम सबसे पहले बैट्समैन ए के लिए मोड निकालते हैं। यदि आप मोड के कॉन्सेप्ट को रिवाइज करो तो मोड क्या होता है कि सबसे फ्रीक्वेंट नंबर जो होता है वही गिवन डेटा का मोड होता है। यदि हम बैट्समैन ए के लिए देखें तो सबसे फ्रीक्वेंट नंबर है 53। सबसे फ्रीक्वेंट मतलब जो सबसे ज्यादा बार आता है।
That means batsman A के लिए मोड हो जाएगा 53। अब यदि हम बैट्समैन बी के लिए देखें तो बैट्समैन बी के डेटा में भी 53 सबसे ज़्यादा बार आता है, इसलिए बैट्समैन बी के लिए भी मोड 53 ही होगा। तो अब आप यहाँ से ये भी देख सकते हो कि मोड भी दोनों ही बैट्समैन के लिए इक्वल है। That means हम मीन, मीडियन एंड मोड के बेस पर यह नहीं बता सकते कि कौन सा बैट्समैन ज़्यादा अच्छा होगा। तो फिर हम कैसे बताएँगे कि कौन सा बैट्समैन ज़्यादा अच्छा होगा या फिर ज़्यादा बेटर होगा? इसी के बारे में हम इस चैप्टर में आगे पढ़ेंगे कि यदि हमें कोई भी दो डेटा गिवन हो और हमें कंपेयर करके बताना हो कि कौन सा ज़्यादा अच्छा है, तो ये हम कैसे पता लगाएँगे।